हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रियंका और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि आप कैसे अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक कर सकते हैं। आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ सिर्फ एक मिनट में लिंक कर सकते हैं। पहले इसकी जो आखिरी डेट थी वो 30 जून थी, लेकिन अब उसे बढ़ाकर 31 मार्च 2021 कर दिया गया है। अगर आपने 31 मार्च 2021 तक अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड लिंक नहीं किया तो आपका पैन कार्ड निष्क्रिय हो जाएगा, यानी कि वो किसी भी इस्तेमाल में आपके नहीं आ पाएगा और आपको जुर्माना भी लग सकता है दस हज़ार रुपये तक का, अगर आप अपने पैन कार्ड को अपने आधार कार्ड से लिंक नहीं करते हैं। तो अभी आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कर लीजिए। ऑनलाइन सिर्फ एक मिनट लगेगा और आपको फॉर्म में ज़्यादा जानकारी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपको सिर्फ अपना आधार कार्ड नंबर लिखना है और अपना पैन कार्ड नंबर लिखना है और आपका एक मिनट में जो है लिंक हो जाएगा आधार कार्ड पैन कार्ड के साथ। अगर आप SMS से अपना पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक करना चाहते हैं तो आपको UIDPN बड़े अक्षरों में लिखना है और उसके बाद अपना आधार नंबर लिखना है, उसके बाद अपना पैन नंबर और उसे 567678 या फिर 56161 पर भेज देना है। आयकर विभाग आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक कर देगा और उसका कंफर्मेशन मैसेज भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए अब SMS के बाद ऑनलाइन आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करने का तरीका जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको इसकी वेबसाइट पर आना है। इस वेबसाइट का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आप अपने फ़ोन से या कंप्यूटर से किसी से भी इस वेबसाइट पर पैन कार्ड और आधार कार्ड को लिंक कर सकते हैं। सबसे पहले इस ऐड को आप क्लोज़ कर लें। देन यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लिंक आधार कार्ड, यहाँ पर क्लिक करें। आपके पास ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका पैन नंबर आएगा, उसके बाद आपका आधार नंबर लिखा जाएगा, उसके बाद आधार कार्ड में जो नाम है वो यहाँ पर आएगा। अगर आपके आधार कार्ड की और पैन कार्ड की डिटेल मैच करेगी तभी ये लिंक हो पाएगा। और यहाँ पर अगर आपके आधार कार्ड में ईयर ऑफ बर्थ है तो यहाँ पर क्लिक आएगा, लेकिन अगर पूरी डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है तो यहाँ पर क्लिक ना करें। और I agree पर क्लिक करते हुए नीचे यहाँ पर कैप्चा कोड लिखें और लिंक आधार पर क्लिक कर दें। मैंने अपनी सारी डिटेल इसमें भर दी है। इसके बाद यहाँ पर लिंक आधार पर क्लिक करें। यहाँ पर लिखा है कि आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं और स्टेटस चेक करने के लिए आपको वापस होम पर जाना होगा। यहाँ से होम पर जाएं। यहाँ आपको फिर से इसको क्लोज़ करना है, लिंक आधार पर क्लिक करना है और अब यहाँ ऊपर क्लिक here पर क्लिक करना है।
और उसके बाद यहाँ पर पैन कार्ड और आधार कार्ड का नंबर लिखना है और व्यू लिंक आधार स्टेटस पर क्लिक करना है। यहाँ मैं अपनी डिटेल्स भर चुकी हूँ। उसके बाद क्लिक करती हूँ व्यू लिंक आधार स्टेटस पर। उसके बाद यहाँ पर लिखा आता है your PAN is linked to Aadhaar number, यानी कि मेरा आधार नंबर पैन कार्ड के साथ लिंक हो चुका है। अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हम आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Thank you.